Hello friends, this is HR Vishwakarma from HR Academy Dhanbad Jharkhand. आज का टॉपिक है पंचायती राज, और पंचायती राज से रिलेटेड हर बातों पे चर्चा करते हुए निकलेंगे। और जितने भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले हैं वो ज़रूर से ज़रूर क्लास को ज्वाइन करने का काम करें। भारत में पंचायती राज शब्द का अभिप्राय क्या है? तो इसका अभिप्राय ग्रामीण स्थानीय स्वशासन पद्धति से है। याद रखिए, तो ग्रामीण स्थानीय स्वशासन पद्धति बोले तो पंचायती राज, और गांव में ही तो देखने को मिलती है। यह भारत के सभी राज्यों में जमीनी स्तर पर लोकतंत्र के निर्माण हेतु राज्य विधानसभाओं द्वारा स्थापित किया गया है। ध्यान दीजिए क्या कहा गया। अब पंचायती राज तो देखोगे हर राज्य में देखने को मिलेंगे, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, मतलब इसको क्यों स्थापित किया जाता है, किसके द्वारा? तो याद रखें, इसका स्थापना किया जाता है लोकतंत्र के निर्माण हेतु राज्य विधानसभाओं द्वारा। तो आपके साथ साथ क्वेश्चन भी मिल रहे हैं, आंसर सुने, याद करें। इसे ग्रामीण विकास का दायित्व सौंपा गया है, मतलब गांव का विकास करने का दायित्व सौंपा गया, किसका? पंचायती राज्य का। कहा जा रहा उन्नीस सौ बिरानवे की बात है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसे संविधान में शामिल किया गया। तो कब की बात है? उन्नीस सौ बिरानवे, तिहत्तरवां संशोधन के अंतर्गत इसे शामिल किया गया। लेकिन पंचायती राज, इसका मतलब क्या मूल संविधान में पंचायती राज का उल्लेख मिलता है?
हाँ अच्छा नहीं
नहीं, मूल संविधान में नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी आपने सुना उन्नीस सौ बिरानवे के तिहत्तरवां संविधान में शामिल किया गया। इसका मतलब मूल संविधान में पंचायती राज का उल्लेख नहीं मिलता है। जिस प्रकार से आपने देखा मूल कर्तव्य को कई साल बाद जोड़ने का काम किया गया, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं उसकी जरूरत पड़ी, तो कहीं ना कहीं पंचायती राज का भी विकास की जरूरत पड़ी। उसके लिए स्पेशली बलवंत राय मेहता, मतलब कई लोगों ने अपने अपने नाम पर समितियां बनाई जो आपको पंचायती राज के अंतर्गत, इसके विकास के अंतर्गत पढ़नी होगी। बलवंत राय मेहता समिति, अध्ययन दल समितियाँ, अशोक मेहता समिति, जी वी के राव समिति, एल एम सिंघवी समिति, थुंगन समिति, गाडगिल समिति।
ये सारी बातों पर फोकस करना, जो कि इस वीडियो में हम स्पेशली बने रहेंगे बलवंत राय मेहता समिति पर बने रहने का काम करेंगे। आप देखोगे कि बलवंत राय मेहता समिति पर अगर फोकस किया गया, किस पर फोकस करेंगे? बलवंत राय मेहता। तो ये बात है जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन की। कहा जा रहा है जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार ने सामुदायिक विकास कार्यक्रम, जो कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का स्थापना कब किया गया था? उन्नीस सौ बावन में। याद रखिए, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का स्थापना कब? उन्नीस सौ बावन। कब किया गया? उन्नीस सौ बावन में किया गया। राष्ट्रीय विस्तार सेवा का कब? उन्नीस सौ तिरपन में। इसी बहाने याद भी रखिए। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम का उन्नीस सौ बावन में, राष्ट्रीय विस्तार सेवा का उन्नीस सौ तिरपन में। तो कहा जा रहा है कि द्वारा, मतलब भारत सरकार ने सामुदायिक विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय विस्तार सेवा द्वारा किए गए कार्यों की जांच, तो ये जांच कब की जा रही है? उन्नीस सौ सत्तावन में, जो कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का स्पेशली उन्नीस सौ बावन में स्थापना किया गया। राष्ट्रीय विस्तार सेवा का स्थापना उन्नीस सौ तिरपन किया गया। तो भारत सरकार ने जो इसके द्वारा जो कार्य की जा रही है उसकी जांच और उनके बेहतर ढंग से कार्य करने के लिए उपाय सुझाने के लिए एक समिति का गठन किया गया। ध्यान दीजिए, बात पे फोकस कीजिए। यहाँ पर क्या बोला गया कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का स्थापना कब किया गया? उन्नीस सौ बावन में। राष्ट्रीय विस्तार सेवा का कब किया गया? उन्नीस सौ तिरपन में। तो ये लोग का किया गया, तो ये लोग सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं, तो इसकी जांच के लिए स्पेशली कब की बात है? उन्नीस सौ जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार ने इसके कार्यों की जांच और बेहतर ढंग से कार्य करने के उपाय सुझाने के लिए एक समिति का गठन किया गया, जिस समिति का नाम है बलवंत राय मेहता समिति। क्या नाम है? बलवंत राय मेहता समिति। और इस समिति के अध्यक्ष कौन? बलवंत राय मेहता। इन्हीं के नाम पर इस समिति का नाम रखा गया। बात समझ में आ रही क्या कहना चाह रहे हैं? अगर कभी कोई पूछ दे कि बलवंत राय मेहता समिति को परिभाषित करे या किससे संबंधित है, या पंचायती राज का विकास शुरुआत कैसे हुई, किस समिति से हुई, तो क्या आप पूरी तरीके से जवाब देने का काम कर सकते हैं या नहीं? तो दीजिए। अगर मैं मैं कोई क्वेश्चन करता हूँ, इसका मतलब वो आप लोगों को वर्क दे रहे हैं, वो आप लोगों को करना है, ठीक है।
और समिति ने नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को अपनी रिपोर्ट सौंपी और लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण स्वायत्त की योजना की सिफारिश की, जो अंतिम रूप से पंचायती राज के रूप में जाना गया। तो बताओ जल्दी से, बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब किया गया?
Nineteen fifty seven
सेवन में। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का उन्नीस सौ बावन में, राष्ट्रीय विस्तार <coughs> सेवा का उन्नीस सौ तिरपन में।
two fifty three
और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा, कार्यों की जांच करना, बेहतर ढंग से कार्य करने के लिए उपाय सुझाना, ये सारी इसका मुख्य उद्देश्य। अब कहा गया कि बलवंत राय मेहता समिति द्वारा दी गई विशिष्ट सिफारिशें थी, तो कौन-कौन सी सिफारिशें थी, आइए देखते हैं भैया, क्योंकि आपने तो संक्षिप्त शब्दों में देख लिया, कार्यों की जांच, बेहतर ढंग से कार्य और कार्यों को करने के लिए उपाय, लेकिन जो सिफारिश थी उन पर चर्चा करने का काम करेंगे जो बलवंत राय मेहता समिति के अंतर्गत रखी गई। तीन स्तरीय पंचायती राज पद्धति की स्थापना, इसका मतलब आपके क्वेश्चन होते बलवंत राय मेहता किस पद्धति, पंचायती राज का किस पद्धति पर फोकस किया, एक स्तरीय, द्विस्तरीय, तीन स्तरीय, तो तीन स्तरीय।
तीन
गांव स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद, ये तीनों स्तर आपस में अप्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा गठन जुड़े होने चाहिए। आ गया समझ में क्या करना चाह रहे हैं? तो बताइए बलवंत राय मेहता कितने स्तर पर फोकस किया? तीन स्तर पर। कितने स्तर पर फोकस किया? तीन स्तर पर। कितने स्तर पर फोकस किया?
दादी माँ को।
तीन स्तर। पहला तो नीचे स्तर से आई ग्राम पंचायत, मतलब कि तो तीन स्तरीय पंचायती राज पद्धति की स्थापना कितने स्तर पर? तीन स्तर पर। तो नीचे लेवल से ही गांव स्तर पर तो ग्राम पंचायत, गांव से ऊपर आएंगे तो ब्लॉक होगा, तो ब्लॉक के स्तर पर तो पंचायत समिति, पंचायत समिति और जिल, ठीक है। तो क्या बोला गया? गांव स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद देखने को मिला। तो ये तीन स्तरीय देखने को मिले। नेक्स्ट है ग्राम पंचायत की स्थापना प्रत्यक्ष रूप से चुने प्रतिनिधियों द्वारा होना चाहिए। ध्यान देंगे, जैसे अभी आपने क्या देखा, तीन स्तरीय में सबसे नीचे कौन है? ग्राम पंचायत। तो ये गांव स्तर पर है। इसको बार में भी रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होंगे, समझ जाइए, हमें बोलने की ज़रूरत नहीं है, वो आपके सभी प्रतियोगी जितने छात्र हैं सबके लिए इम्पोर्टेंट है। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद। तो ग्राम पंचायत की स्थापना प्रत्यक्ष रूप से चुने प्रतिनिधियों द्वारा होना चाहिए, जबकि पंचायत समिति, इसका मतलब पंचायत समिति बोले तो कौन स्तर? ब्लॉक स्तर पर। कौन, कौन स्तर पर? ब्लॉक स्तर। तो जबकि पंचायत समिति और जिला परिषद का गठन अप्रत्यक्ष रूप से चुने सदस्यों द्वारा होनी चाहिए। फिर से सुनिए, यहाँ बस बात है ग्राम पंचायत का जो स्थापना होगा वो प्रत्यक्ष द्वारा होगा। किसके द्वारा होगा? प्रत्यक्ष। लेकिन जिला परिषद और पंचायत समिति का जो होगा वो अप्रत्यक्ष। तो इस बात पे फोकस करेंगे, इसलिए मैंने इसको गोल भी कर दिया है, ध्यान देंगे। बाकी वही लाइन है, तो इसी में फंसेंगे लोग कि ग्राम पंचायत से संबंधित निम्न से कौन सी बातें सही है या नहीं। तो भैया ग्राम पंचायत की स्थापना अप्रत्यक्ष रूप से चुने प्रतिनिधि द्वारा होना चाहिए, नहीं, मैंने क्या गलत कर दिया, अ लगा दिया। तो ध्यान देंगे, ग्राम पंचायत डायरेक्ट चुने प्रतिनिधि द्वारा होना चाहिए, बाकी जो दो मैंने बताया वो अप्रत्यक्ष रूप से चुने सदस्यों द्वारा होनी चाहिए, मतलब इनडायरेक्ट वे में। सभी योजना और विकास के कार्य इन निकायों को सौंपे जाने चाहिए। हाँ, ये जो तीन निकाय दिख रहे हैं, ग्राम पंचायत निकाय, निकाय बोले तो संस्था, पंचायत समिति, जिला परिषद, तो जितना भी प्लान हो रहा है तो ये सबको होने चाहिए। क्यों? क्योंकि गांव लेवल पर है, तो उस पर फोकस किया जाना चाहिए। पंचायती समिति का ध्यान देंगे, सबसे नीचा स्तर का बात करें, पंचायती समिति को मतलब सेकेंड वाला ब्लॉक स्तर पर, पंचायत समिति को कार्यकारी निकाय तथा जिला परिषद को सलाहकारी, समन्वयकारी और परीक्षण निकाय होना चाहिए। तो ध्यान दीजिए, पंचायत समिति को कौन निकाय? कार्यकारी निकाय, मतलब काम करने वाले। लेकिन जिला परिषद जो तीनों स्तरीय का सबसे ऊपर हेड है, शीर्ष स्थल है, तो उन्हें सलाहकारी। क्यों? क्योंकि उस जिलों, जिलो, जिले के अंतर्गत कई सारे ब्लॉक, उस ब्लॉक के अंतर्गत कई सारे गांव, तो जाहिर सी बात है वो जिला सलाहकारी होंगे, समन्वयकारी होंगे, परीक्षण निकाय होंगे, मतलब सलाह देंगे, सभी को समन्वय एडजस्टमेंट करेंगे, परीक्षण करेंगे, मतलब हमेशा पर्यवेक्षण करेंगे कौन काम सही तरीके से हो रही है या नहीं। तो याद रखिए, पंचायत समिति, कार्यकारी निकाय, सलाहकारी, समन्वयकारी, परीक्षण निकाय कौन? जिला परिषद।
अब जिला परिषद का अध्यक्ष होगा कौन? तो जिला अधिकारी होना चाहिए। इन लोकतांत्रिक निकायों में शक्ति तथा उत्तरदायित्व का वास्तविक स्थानांतरण होना चाहिए। याद रखने का काम करेंगे। इन निकायों को पर्याप्त स्रोत मिलने चाहिए ताकि ये अपने कार्यों और जिम्मेदारियों को संपादित करने में समर्थ हो सके। ध्यान दीजिए, आपने अभी क्या देखा कि जो भी योजना और विकास होगा इनको सौंपना चाहिए, तो इनके साथ इनको पर्याप्त स्रोत भी तो मिलने चाहिए ताकि कार्य और जिम्मेदारियों को संपादित करने में समर्थ हो। आपको दे दिए, प्लान दे दिए, योजना दे दिए, करो भैया, लेकिन स्रोत नहीं है, तो जाहिर सी बात है कार्य सही ढंग से नहीं होंगे, जिम्मा जिम्मेदारियां संपादित सही तरीके से समर्थ नहीं होंगे। भविष्य में अधिकारों के और अधिक प्रत्यायन के लिए एक पद्धति विकसित की जानी चाहिए। तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बलवंत राय मेहता समिति के अंतर्गत ये सारी सिफारिशें रखी गई, जो कि आपको पिक्चर के द्वारा बता दिया गया क्या है नहीं है, वो सारी दिखा देने का काम किया गया। समिति की इन सिफारिशों को राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा, ध्यान दीजिए, जो भी सिफारिशें दी गई समिति के द्वारा, राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा जनवरी उन्नीस सौ अंठावन में स्वीकार किया गया। तो समिति की सिफारिश कब स्वीकार की गई, किसके द्वारा की गई?
Nine fifty eight.
तो जब मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ तो आंसर दे।
राष्ट्रीय विकास।
परिषद ने किसी विशिष्ट प्रणाली या नमूने पर जोर नहीं दिया, किसी विशिष्ट प्रणाली या नमूने पर जोर नहीं दिया, यह राज्यों पर छोड़ दिया ताकि वे अपनी स्थानीय स्थिति के अनुसार नमूनों को विकसित करे। तो ध्यान दे, तो परिषद ने क्या इन नमूनों पर जोर दिया? नहीं दिया। किस पर छोड़ दिया? राज्यों पर छोड़ दिया ताकि इन नमूनों को विकसित करे, मतलब ध्यान दे, ठीक है। तो किंतु बुनियादी सिद्धांत और मुख्य आधारभूत विशेषताएं पूरे देश में समान होनी चाहिए। अब आपके मन में चल रहा नमूना, तो जो सिफारिशें बताई गई, जो निकाय के बारे में बताई गई, उन सारी बातों पर फोकस किया जा रहा है कि वो परिषद पर नहीं, वो राज्यों पर छोड़ दिया गया ताकि सबों को विकास करे। ठीक है, जो हमने पूरी बात बताई। अब आपका बीबी बीबी आई कुछ सुनिए ध्यान से। राजस्थान देश का पहला राज्य था जहां पंचायती राज की स्थापना हुई। तो पंचायती राज की स्थापना पहला कौन था? राजस्थान। इस योजना का उद्घाटन 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को हुई।
गांधी जी।
लेकिन अगर पूछा जाएगा पंचायती राज का नाम पहले क्या हुआ करता था, बता सकते हैं?
ग्राम पंचायत
तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम, और उसका स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को हुआ था। उसी का रीनेम करके सात साल बाद 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को गांधी जयंती के दिन राजस्थान के नागौर जिले में उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे जी? तो जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया। तो बताओ सबसे पहला पंचायती राज का स्थापना कब किया गया?
बावन दो अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी नाइन राजस्थान नागौर
2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। किस राज्य में, किस जिले में, उस समय प्रधानमंत्री कौन थे, उस पंचायती राज का पुराना नाम क्या था, सामुदायिक विकास कार्यक्रम।
जवाहरलाल
तो जो मैं पूछ रहा हूँ मतलब आप आंसर कमेंट में देने का काम करें। और राजस्थान के बाद आंध्र प्रदेश ने इस योजना को उन्नीस सौ उनसठ में लागू किया, मतलब दूसरा पंचायती राज को लागू करने वाला कौन?
आंध्र प्रदेश
आंध्र प्रदेश। इसके बाद अधिकांश राज्यों ने इस योजना को प्रारंभ कर दिया। तो पहला दूसरा याद रखने का काम करेंगे। तो प्री लेवल क्वेश्चन आपको मिला, मेंस लेवल भी मिल रहा है। 1960 दशक के मध्य तक बहुत से राज्यों ने पंचायती राज संस्थाएं स्थापित की, फिर भी राज्यों की इन संस्थाओं में स्तरों की संख्या, स्तर बोले तो जो लेवल बताया गया, गांव स्तर, ब्लॉक स्तर, जिला स्तर, वो तो बोला जा रहा है इन संस्थाओं में स्तरों की संख्या, समिति, परिषद की सापेक्ष स्थिति, उनका कार्यकाल, संगठन, कार्य, राजस्व, अन्य तरीकों में अंतर था। उदाहरण के लिए राजस्थान ने त्रिस्तरीय पद्धति अपनाई। तो याद रखेंगे राजस्थान में किस तरह की पद्धति है, त्रिस्तरीय। मतलब गांव स्तर को क्या कहे, गांव स्तर वाले निकाय को क्या कहे, ग्राम पंचायत।
ग्राम
ब्लॉक स्तर के निकाय पंचायत समिति, जिला स्तर के निकाय जिला परिषद।
पंचायत जिला परिषद
जबकि तमिलनाडु ने द्विस्तरीय पद्धति अपनाई। इस सब पे चर्चा भी करेंगे आगे चल के, एक स्तरीय, द्विस्तरीय, तीन स्तरीय। पश्चिमी बंगाल में चार स्तरीय पद्धति। इसके अलावा तो मेनली याद रखें राजस्थान त्रिस्तरीय, तमिलनाडु दो स्तरीय, पश्चिम बंगाल चार स्तरीय, याद रखने का काम करेंगे।
तीन दो
इसके अलावा राजस्थान आंध्र प्रदेश पद्धति में पंचायत समिति मजबूत थी। क्यों? क्योंकि नियोजन और विकास की इकाई ब्लॉक थी। नियोजन और विकास की इकाई कौन थी? ब्लॉक थी। जबकि महाराष्ट्र गुजरात पद्धति में जिला परिषद शक्तिशाली थी। कौन थी?
जिला
जिला परिषद। बात को समझिए क्या कहना चाह रहे हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर आप देखोगे कि अगर नियोजन और विकास की इकाई ब्लॉक होंगी तो ब्लॉक स्तर पर कौन नियोजन है? पंचायत समिति। पिक्चर के द्वारा पिक्चर भी दिखाया गया, उस पिक्चर के थ्रू आप याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो पंचायत समिति मजबूत होगी। लेकिन अगर जिला परिषद शक्तिशाली होगी कब? जब योजना और विकास की इकाई जिला होगी, यही कहा जा रहा है। जबकि महाराष्ट्र गुजरात पद्धति में जिला परिषद शक्तिशाली थी, क्यों? क्योंकि योजना और विकास की इकाई जिला थी। तो देखिए कभी कभी क्वेश्चन पूछ देगा कि बताइए महाराष्ट्र और गुजरात पद्धति में जिला परिषद शक्तिशाली थी क्यों, क्या रीजन है इसका? क्या योजना और विकास की इकाई गांव थी, क्या योजना और विकास की इकाई ब्लॉक थी या जिला थी? तो जिला थी। तो याद रखो, उसी मिलता जुलता नाम भी है भैया, सिर्फ ये ब्लॉक स्तर पे याद रखो, ब्लॉक स्तर पंचायत समिति। कुछ राज्यों ने न्याय पंचायत की स्थापना की जो छोटे दीवानी या आपराधिक मामलों के लिए थी। तो इस तरह से हमने पूरा चर्चा किया बलवंत राय मेहता समिति। और भी मेहता समिति के बारे में आप जानने के लिए हमारे HR Academy के साथ बने रहे। धन्यवाद।